Hey guys, my name is Virendra Singh, welcome to the eLearnam platform. स्वागत है आप सभी लोगों का इस पर्टिकुलर यूट्यूब चैनल पे, और आप लोग जुड़ते रहें eLearnam के साथ, अपना प्यार बरकरार रखे हैं। और न, बहुत ही अच्छा लग रहा है कि आप लोग हमेशा यूट्यूब चैनल या हमारे eLearnam के प्लेटफॉर्म से हमेशा इसी तरीके से प्यार बनाए रखिएगा। इस पर्टिकुलर वीडियो ट्यूटोरियल में मैं डिस्कस करने वाला हूँ कुछ टॉपिक्स के बारे में, जैसे कि CSIR या किसी भी पर्टिकुलर Coaching को क्या ज्वाइन करना चाहिए, क्या होता है रिव्यू सिस्टम, और क्या होता है स्टूडेंट की चीज़ें, और क्या होता है चीज़ें, मतलब अगर ज्वाइन करें तो कैसे पता करें कौन सी Coaching ज्वाइन करनी चाहिए, क्या चीज़ें अच्छी होती है, कैसे होती हैं। मैं बहुत ज़्यादा तो बात नहीं करूँगा, बट मैं बहुत ही फॉर्मल बात करूँगा एक यूनिकनेस के ऊपर, ठीक है, थोड़ा से एनॉलजीज के साथ। जैसा कि आपको पता है कि मैं बिना डेमो दिए बात ही नहीं करता। तो डेमो से शुरुआत करने से पहले सबसे पहली चीज़ की Coaching ज्वाइन करना चाहिए या नहीं। देखो, ये सवाल हर किसी के लिए, जैसे कि अगर मैं बोलूँ मुझे डेनिम का जीन्स पसंद है, ज़रूरी तो नहीं ना डेनिम का जीन्स हर किसी को पसंद हो। मैं कहता हूँ मुझे ब्लेजर पसंद है, ज़रूरी तो नहीं ना कि उसको ब्लेजर का पसंद हो। या इसको और समझिएगा कि मैं लंबी कूद में छः फीट का जंप मारता हूँ, ज़रूरी नहीं ना हर एक पर्सन जो है छः फीट का जंप मारेगा। अगर मैं कहता हूं कि मान लीजिए एक दरवाजा है, दो लाइन है, उसमें से किसी को निकलना है, दीवार के बीच में पतली सी सकरी सी जगह, उसमें से किसी को निकलना है, मैं निकल जा रहा हूं, कोई पतला इंसान निकल जा रहा है, लेकिन क्या कोई मोटा इंसान निकल पाएगा? जरूरी तो नहीं है। मतलब कोई भी कंडीशन पूरे के पूरे यूनिवर्स पे अप्लाई नहीं होती। The everything, every review thing, every review thing, every suggestions, everything is just like कि हर एक केस के लिए अलग-अलग होता है। जैसे कि अगर मैं रिकमेंड करूं तो अगर कोई एक लर्नर जिसका बेसिक अच्छा है, जिसने पहले से ही अपने बीटेक, एमएससी, बीएससी, एमएससी जिसमें भी मेहनत करी है, उसको किसी Coaching की क्या ज़रूरत है। हालांकि Coaching की ज़रूरत नहीं है, लेकिन किसी गुरु की ज़रूरत पड़ती है। गुरु जो होता है ना, वो आज के ज़माने से नहीं, द्रोणाचार्य थे, उसके परशुराम थे, बहुत पहले पहले गुरु पाए जाते थे। राम भी कहीं पे गए थे शिक्षा प्राप्त करने, उन्होंने घर पे शिक्षा प्राप्त नहीं करी थी। अगर इन ग्रंथों में विश्वास है तो, नहीं भी है तो भी ठीक है। सो, उसके पीछे एक रीज़न होता है कि Coaching करने ना करने का, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमें ज़रूरत है कि नहीं। You can think कि मैं स्टैंड करता हूं, जैसे मैं अगर सिंपली बात करूं तो मैंने कुछ ऐसे एग्जाम्स है बिना Coaching के निकाले थे, मैं पढ़ने नहीं गया था, लेकिन कुछ के लिए मैंने Coaching भी करी थी। सो इट डिपेंड्स कि आपको लगता है आपको ज़रूरत है किसी गुरु की, और Coaching चाहे वो प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट हो या जो भी इंस्टीट्यूट, कोई एक आपको ज्ञान देता है तो वो गुरु होता है। वो किस ऑर्गेनाइजेशन से लिंक्ड होता है इसका कोई लेना देना नहीं होता, ठीक है। सो It's a very simple thing कि अग-, अगर आप नॉर्मली बात करते हैं, गुरुओं की परंपरा जो होती है पहले से चली आ रही है, पहले लोग जाया करते थे, पढ़ा करते थे, और ऐसा इसलिए क्योंकि वहाँ का एक डिफरेंट इन्वायरमेंट होता है। एक छोटी सी नॉलेज फिर से अगर जिम की बात करें तो आप लोग फिट तो घर पे एक्सरसाइज करके भी रह सकते हो यार, लेकिन जिम क्यों जाते हो? पहले लोग जो थे, ऐसा नहीं कि अभी नहीं, पहले भी लोग घर पे एक्सरसाइज करके फिट रहते थे, लेकिन दंगल क्यों जाते थे, अखाड़े में क्यों जाते थे? अखाड़े में जाते थे, एक्सरसाइज करके आते थे पहले, because there is a proper environment at that particular location. मतलब उस जगह पे एक मूड बनता है, आप ह-, एक ही जगह पे सारे मूड में नहीं रह सकते। ऐसा अगर ऐसा होता तो घर बैठे बैठे मनाली का आनंद ले रहे होते, किसी को वो नहीं होता। ये तो फिर वही बाबाओं वाली बात हो गई कि फिर मोक्ष की प्राप्ति कर रहे हो, भगवान से डायरेक्ट तार जोड़ गए। तो इसीलिए हम घूमने के लिए कभी हिली एरियाज, कभी ओ-, गोवा जाते हैं, तो कभी कुछ करते हैं, because हमें सीनरीज का, हमें व्यूज का बड़ा इंपैक्ट पड़ता है हमारे ब्रेन के ऊपर कि हम किस आसपास सराउंडिंग में कैसे हैं, वो हमारे मेंटल, अ, चीज़ों को, थिंकिंग प्रोसेस को, थॉट प्रोसेस को चेंज करता है। When we are with negative, we are surrounded with the negative peoples, हमारे पास नेगेटिव एनर्जीज आती हैं, हम स्ट्रेस ज़्यादा रहते हैं, यार बहुत टेंशन चल रही है, ये चल रहा है, वो चल रहा है। When we are surrounded with the positive peoples, we think कि अरे कितना अच्छा चीज़ें चल रही हैं। एंड सिमिलरली जब हम एक एजुकेशनल एनवायरनमेंट में होते हैं जहाँ पे इतने सारे लोग पढ़ रहे होते हैं, कोई एजुकेटर पढ़ा रहा होता है, तो ऑब्वियस सी बात हो रही है कि वहाँ पे एक आपका एजुकेशनल एटीट्यूड बनता है, एजुकेशनल थॉट बनता है और आप लर्न अच्छा कर रहे होते हैं। पढ़ तो आप ऐसे भी सकते हैं, every educational book is like standard books is available freely in PDF format in different sites, download और पढ़ो, किसने रोका है। बट प्रॉब्लम ये है कि एफर्ट करना भी तो ज़रूरी होता है ना। So it's totally up to you, कोई इसमें वो नहीं होता कि नहीं करना ही चाहिए और नहीं करना चाहिए। आप किसी भी Coaching को ज्वाइन करो या ना करो, ये सिर्फ आप बता सकते हो कि मुझे ज़रूरत है कि नहीं है। मैं कोई ये रिव्यू नहीं दे रहा हूँ कि हाँ ये चीज़ करो या वो चीज़ मत करो। It's totally up to you. Look within yourself whether you required to do, like required to join some coaching और नॉट. ठीक है, ये चीज़ के ऊपर आती है। इसके अलावा जो होता है कि अब सवाल आता है कि कौन सी Coaching ज्वाइन करें, फिर कौन सी Coaching अच्छी है। कई सारे वीडियोस इधर आ रहे थे, उसी पे कई बार मेरे पे, मेरे पास कई क्वेरीज आई कि क्या ऐसी ये सारी चीज़ें वैसी हैं वैसी हैं, तो उसी पे बात कर रहा हूँ कि मैं देखो भाई साहब, रिव्यू भी खरीदे जाते हैं, व्यूज़ भी खरीदे जाते हैं, सब कुछ भी खरीदा जाता है। खरीदे तो इंसान भी जाते हैं, ज़मीर भी खरीद जाती है, लेकिन एक जो चीज़ होती है ना, जब अपने आप को आईने के ऊपर देखोगे ना, अपने आप को शकल दिखाओगे ना, तो फिर खुद के सामने खुद को नज़र कैसे दिखाओगे? आईना चेहरा तो देख लोगे, लेकिन अपनी आंखों में जब आंखें डाल के देखोगे तो अपने आप पता चलेगा हम क्या कर रहे हैं चीज़ों के लिए। ठीक है, चाहे आप रेटिंग्स की बात करो वो चीज़ें भी होती हैं, चाहे आप रिव्यूज़ की बात करो वो चीज़ें होती है। देखो लोगों का काम है कहना, कहते रहेंगे, कुछ अच्छी बातें कहेंगे, कुछ बुरी बातें कहेंगे। एक छोटे से बच्चे की स्माइल की जो बात होती है ना, वो छोटी सी स्माइल की वीडियो भी रहेगी ना, जिसका किसी कंट्री, किसी रिलीजन, किसी से लेना देना ना हो। एक पैदा हुआ दो साल या दो महीने का बेबी जो स्माइल कर रहा है, उसके वीडियो पे भी डिसलाइक होते हैं। तो negativity is everywhere and similarly negativity हर जगह होगी और वो होती रहेगी। और कई लोग ऐसे होते हैं जैसे कहते हैं किसी पब्लिक ओपिनियन से डिसाइड करो, जैसे कि किसी Coaching पे कोई बंदा पढ़ा हुआ है, आप जाके उससे पूछो कि वो बताएगा कि क्या होगा। लिटरली आप जब भी बॉयफ्रेंड सेलेक्ट करते हो तो आप अपने दोस्त से पूछते हो कि तेरे को कैसा बॉयफ्रेंड पसंद है, या आप पति सेलेक्ट करने जाते हो तो अपने दोस्त से पूछते हो कि तेरे को कैसा पति पसंद है। नहीं ना, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करते हो ना। अगर मैं किसी Coaching में गया और मेरे पढ़ने का तरीका अलग है, सामने वाला कुछ अलग तरीके से पढ़ा रहा है, अगर कोई चीज़ मुझे पसंद नहीं, मैं किसी रेस्टोरेंट में गया और मुझे वहाँ की चिली पनीर पसंद नहीं आई, तो इसका ये मतलब तो नहीं है ना कि वहाँ की सारी की सारी डिशेस खराब है या सारा का सारी चीज़ें खराब है, ठीक है। So any opinion based on others, चाहे वो रेटिंग चाहे रिव्यू, इवन पब्लिक ओपिनियन भी कोई मायने नहीं रख सकता, क्योंकि हमारा thought process every individual is unique and वो यूनिकनेस हर किसी का भगवान ने खुद बनाया हुआ है, जेनेटिक सिस्टम लेवल पे भी और थॉट प्रोसेस लेवल पे चेहरा तो दिखता ही है कि अलग है। सो, जब भी आप कहीं पे भी जाना चाहे ना, तो दूसरों के ओपिनियन से नहीं, अपने ओपिनियन से जाओ। Again I am focusing on yourself, just think about it कि मैं अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ता हूं, उस अब इस टाइम पे many organisations are there, some are giving free lessons, some are giving ये lessons on YouTube, some are giving an another platform. कई सारे फ्री लेसन सबके अवेलेबल होते हैं। लुक एट दोज कंटेंट, आपको एक पॉजिटिव वाइब खुद पता चलेगी कि कहां से आ रही है। आपको एक जब पढ़ेंगे ना, आपको खुद फील होगा कि सामने वाला बंदा जेन्युइन है कि नहीं है। ये हमें एक वाइब्स कनेक्टिविटी मिलती है, आपको खुद पता चल जाएगा कि कौन किस तरीके से काम कर रहा है, कैसा कौन काम कर रहा है। ये वाइब्स आपके अंदर से आएंगी कि नहीं ये चीज़ पढ़ के मजा आ रहा है, मेरी फ्रीक्वेंसी मैच हो रही है। जिस भी इंसान से, जरूरी नहीं कि आपके जो सीनियर्स थे, आपके जो जिससे बात कर रहे हो उनकी फ्रीक्वेंसी किसी Coaching से मैच करी तो आपकी भी करेगी, या उनकी किसी Coaching से मैच नहीं करी तो आपकी भी नहीं करेगी। So public opinion is one of the worst opinion जो मुझे लगता है, क्योंकि पब्लिक ओपिनियन वो अपने सोच के ऊपर बताते हैं। विराट कोहली सबको पसंद थोड़ी है पूरे इंडिया में कि वो सबका फेवरेट क्रिकेटर है। किसी का महेंद्र सिंह धोनी, किसी का सचिन तेंदुलकर है। अपने दोस्त से पूछोगे तो किसको फेवरेट मानता है, वो कहेगा विराट कोहली। आपका विराट कोहली को मानने लगोगे? नहीं ना, आप अगर सचिन तेंदुलकर को मानते हो तो आप सचिन तेंदुलकर को ही मानोगे। So think about your opinion. दूसरों पे डिपेंड होके कब तक चलोगे, दूसरों के थॉट प्रोसेस से कब तक चलोगे, दूसरों के सजेशन से कब तक चलोगे। थिंक अबाउट योर ओपिनियन, सोचो कि आपको क्या चाहिए, आप किस तरीके से चीजें कर सकते हैं। Now let's come to the third point कि चीजें फिर करें कैसे हम।
अगर हमें सिर्फ अपने से सेलेक्ट करना है, हमें चीज़ें करनी है भाई कि हमें चूज़ करना है, हमें जाना है कि नहीं जाना, it's totally up to you. जाना है तो हमारा मन क्या कहता है वही डिसाइड करना है। दूसरी जो बातें हैं बहुत सारी इधर उधर गोल मटोल की बातें वो चलती रहेंगी और ऐसे भी है वैसे भी है। तीसरी कि जब आप रियली सिंसियर हो गए अपने करियर के लिए तो आप दूध पीते बच्चे नहीं हो जो आपको बुलाया जाएगा कि आ जाओ बेटा मेरे पास आ जाओ, तभी जो है मैं आपको पढ़ाऊंगा, तभी जो है चीज़ें कराऊंगा। It's you are not like baby, you are like pass out, B S C M S C pass out या उसके बाद है। तो डेफिनेट सी बात है कि जब ये चीज़ आप करेंगे ना, इस तरीके की चीज़ें आप करेंगे तो क्या होगा कि आप खुद एडजस्ट कर सकते हैं। और वैसे भी अनु मलिक तो हर कोई बनता है अपनी ज़िंदगी में, जजमेंटल वाला काम तो करता ही करता है, but it is a very simple thing कि जब भी आप ऐसा काम करें तो try to think in a neutral way. Neutral way I mean to say कि आप किसी इंसान से किस पर्पज के लिए जुड़ रहे हैं। अगर just suppose you are joining with me on Unacademy plus for CSIR या you are joining with us on eLearnam for GATE examination, क्योंकि हम eLearnam पे GATE पढ़ाते हैं और मैं Unacademy पे CSIR पढ़ाता हूँ। अगर आप जुड़ते हैं, आपको जुड़ने के बाद आपको खुद फील होगा कि यार यहाँ से मेरा फ़ायदा हो रहा है, यहाँ से मेरी चीज़ अच्छी लग रही है, तो डेफिनेटली आप जुड़े रहो, आप उस चीज़ को कंटिन्यू करो, क्योंकि आपको वो फील हो रहा है, आपको वो वाइब्स आ रहे हैं, आपको वो चीज़ें हो रही है। फ्री, आपको पहले पैसे नहीं देने, फ्री वीडियोस देखा, अच्छा लगा तो जुड़ जाना है, नहीं अच्छा लगा तो नहीं जुड़ना है, सीधी सी बात है। Just be clear with your decisions, be clear with your thoughts, be sincere about your career. This is not something कि फ्रेंड बोला तभी करना है, ठीक है, ये आपके ऊपर है ना, आपको कोई चीज़ अच्छी लग रही कि नहीं लग रही है। इंटरेस्ट डेवलप करो। लर्निंग जो है एक अलग फील्ड में जा चुकी है, but still you have to develop the interest. और इंटरेस्टिंग अगर जानना है तो again Virendra Singh is there, चाहे वो GATE की बात हो, चाहे CSIR की बात हो, चाहे DBT की बात हो, चाहे icmr की बात हो। So I will make you fall in love with all the like streams of life science, either biotechnology, life science, ICMR, DBT, JRF. Just come to me, like come to my platform or just learn with me, you will get like everything. ओह, जरूरी नहीं कि सारे के सारे लर्नर को ही प्यार हो जाए, लेकिन हाँ जो सिंसियर होंगे, जो चाहते हैं, वो डेफिनेटली प्यार करेंगे, ठीक है। सो अ वेरी सिंपल फंडा, believe in yourself, look into yourself, look by yourself and talk to yourself what you want in your life, ठीक है। दूसरे का ओपिनियन, दूसरे का सजेशन धरा का धराया रह जाता है। दूसरों की गलतियों से सीखना चाहिए, लेकिन बुद्धि अपनी प्रयोग करनी चाहिए। बड़े बुजुर्ग हम हमेशा कहा करते हैं कि अगर खुद सारी गलतियां करोगे तो बुढ़े हो जाओगे, लेकिन सारी चीज़ें कर नहीं पाओगे। इसलिए सीखो दूसरों की गलतियों से, लेकिन दिमाग और बुद्धि अपना प्रयोग करो, तभी आगे बढ़ोगे। तो यूज़ करो अपना ब्रेन एंड जो है आगे बढ़ो अपने करियर पे और अच्छा करो, ठीक है। Thank you thank you so much guys for watching this video. Hope कि आपको क्लियर हुआ होगा कि कभी भी कोई चीज़ करने से पहले rather than going for any other opinions, go for your like your heart, what says your heart, क्या कहता है आपका मन, क्या फील करते हैं आप किसी भी एजुकेटर के साथ, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के साथ। आपका ब्रेन, आपका मन जो है वो हार्ट का मतलब वो नहीं पंप करने वाला heart, I mean to say your subconscious mind will tell you कि व्हाट एग्जैक्टली यू वांट, ठीक है। सो उसी के तरीके से बढ़िए और मेरी दुआएं सभी लोगों के साथ है। eLearnam के साथ प्यार बरकरार रखिए रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care, have a great day. मैं हूं एंजाइम तो आप है सबस्ट्रेट, मैं हूं एंजाइम तो आप है सबस्ट्रेट। CSIR को पाने में अब ना होगा लेट। एक्टिवेशन एनर्जी कम करके कर दूंगा मैं एक्टिवेट, प्रोडक्ट बनके आप सपने लेना लपेट। मैं पढ़ाऊंगा सारे यूनिट smartly और एफिशिएंटली, जिससे आप क्रैक कर पाएंगे CSIR 2021 को क्विकली एंड कॉन्फिडेंटली। मेरे कोर्सेज शुरू हो रहे हैं Unacademy प्लस से 7 दिसंबर में और पाइए हर महीने दो नए कोर्सेज सिर्फ और सिर्फ Unacademy प्लस पे। जुड़िए हमारे साथ Unacademy प्लस पे और पाइए unlimited live classes, organise notes, recordings, doubt sessions, smart codes and analogies का पावर बूस्टर सिर्फ और सिर्फ एक सब्सक्रिप्शन में। तो Unacademy प्लस सब्सक्राइब करना ना भूले, इंस्टॉल कर लिए लर्निंग ऐप एंड जुड़ जाइए मेरे साथ और मेरे प्रोफाइल पे जाके सारे इंफॉर्मेशन को देख लीजिए। यूज करिए रेफरल कोड वीरेन और Viren live to get the 10% discount. चलिए मिलके करते हैं आपके सपने को पूरा सिर्फ और सिर्फ 6 महीने में। जुड़िए हमारे साथ Unacademy प्लस पे। Let's crack it.